हेलो क्यूटीज, कैसे हो आप सब? I hope कि अच्छे हो। तो आज मैं लाई हूँ Matetheseries के एपिसोड थ्री के फर्स्ट पार्ट को। तो चलो शुरू करते हैं स्टोरी को। एआई कहती है, तुम कहाँ जा रही हो जेन? एक मिरर के सामने बैठी जेन अपना मेकअप कर रही थी। मिरर से जेन देखते हुए आंसर दी, मेरी टोट के साथ डेट है। तो जेन को उस लड़के का नाम याद आया जिसके साथ उसकी मॉम ने उसे डेट पर भेजा था। तो एआई कहती है, क्या तुम दोनों क्लोज हो? ये थोड़ा फास्ट है। तो जेन कहती है, ये इतना भी मुश्किल नहीं है क्योंकि हमारे पास सही केमिस्ट्री है। तुम्हारे और मेरे तरह हमने भी एक दूसरे को लंबे समय से नहीं देखा था, लेकिन हम भी जल्दी ही करीब आ गए। तो वो मुस्कुराई और लास्ट टच के लिए अपना हेयर को ब्रश की। जेन जाने के लिए रेडी थी। तो एआई कहती है, क्या तुम आज रात लेट से आओगी? मैं रात के डिनर के लिए तुम्हारा वेट करूंगी जेन। तो जेन कहती है, देर हो सकती है, वेट मत करना मेरे लिए। तो एआई कहती है, तुम देर से क्यों आओगी? तो जेन कहती है, मैं डेट पर जा रही हूँ। तो जेन स्माइल की और चली गई। एआई जेन की शर्ट पहनी थी और कुछ कहने ही वाली थी, लेकिन जेन उसे बीच में ही रोक दी और कही, मुझे जल्दी है, हम बाद में बात करेंगे। जेन उसे रूम में अकेला छोड़ दी और गिल्टी फील की, इमोशन लेकर चली गई, क्योंकि जेन को जल्दी से जल्दी इस फीलिंग से छुटकारा पाना था। जेन को अपने क्लोज फ्रेंड के साथ सेंसिटिव होना अच्छा नहीं लग रहा था। किसके बाद से जेन अपनी दूरी ठीक से बनाए रखने की प्लान बनाई थी। जेन सोचती है मनी मन कुछ बातें। जेन एक लड़की है और अगर उसकी कोई गर्लफ्रेंड बन गई तो ये अच्छा नहीं होगा। जेन को लगा कि उन दोनों के बीच की फीलिंग इंटीमेसी से आ सकती है। वो दोनों बहुत क्लोज थे और उसे ये बताना बहुत स्ट्रेंज था। ए हमें किस नहीं करना चाहिए। जेन ऐसा कुछ नहीं कह सकती, नहीं कभी नहीं। जेन की टोट के साथ डेट थी, एक लड़का जिससे उसकी मॉम ने उसका इंट्रोडक्शन करवाई थी। जेन चैट ऐप पर चैट स्टार्ट की। जेन उसके साथ फ्लर्ट की और उसे बाहर जाने के लिए कही। तो उस वक्त जेन और टोड एक दूसरे के सामने बैठे थे और उसे नहीं पता था कि किस बारे में बात करनी है, क्योंकि जेन डेटिंग में अच्छी नहीं थी। यूजुअली एक मैन ट्राई करते हैं, लेकिन इस बार जेन पहले ट्राई की। तो जेन उसको एंटरटेनमेंट करने की ट्राई की। तो जेन कहती है, इस बार मैं तुम्हें इनवाइट करती हूँ, तुम जो खाना चाहो ऑर्डर करो। तो जेन की ओर देखकर स्माइल किया और अपनी आईज को ऊपर उठाया। वो दूसरे लड़कों की तरह नहीं था जो जेन को ऐसे देखते थे जैसे कोई अजीब पर्सन आसमान से एरोप्लेन को देखते हैं। तो टोड कहता है जेन से, ये अच्छा नहीं होगा, मैं एक लड़का हूँ, मैं तुम्हें पैसे नहीं देने दे सकता। अगर तुम्हारी मॉम को बाद में पता चला तो मैं प्रॉब्लम में पड़ जाऊंगा। तो जेन कहती है, अगर मॉम को पता चलता है कि मैंने तुम्हें बाहर जाने के लिए कहा है तो वो खुश होगी।
प्लीज तुम ऑर्डर करो, मैं रिच हूँ, तुम बहुत प्राउड हो खुद के लिए। तो इसे सुनने के बाद जेन उसे गुस्से से देखी, वो एपोलोजेटिक एक्सप्रेशन से स्माइल की। टोड कहता है, और तुम आसानी से गुस्सा हो जाती हो, मुझे लगता है कि कोई भी तुम्हें ये कभी नहीं बताता होगा तुम मेरे साथ अनप्लीजेंट बिहेवियर क्यों कर रही हो। मैं यहाँ झगड़ा करने नहीं आया हूँ। तुमने जो कहा उससे लगभग लड़ाई हो सकती है, शायद तुम लड़कों के वजह से बिगड़ गई हो। क्या तुम्हारा कोई फ्रेंड है? तो जेन कहती है हाँ। जेन परेशान होकर आंसर दी। उसने सोचा कि पहला कदम उठाने का कारण मुझे उससे इस तरह बात करने की राइट्स है, तो तुम्हारी फ्रेंड कैसे हो सकते हैं? अगर तुम ऐसा कुछ कहोगी तो हमें खाने की जरूरत नहीं है। तो जेन ने मेनू कार्ड को नीचे फेंक दिया। टोड पीछे की ओर झुका और अपना सिर हिलाया। टोड कहता है, तुम्हारे पास सिर्फ एक ब्यूटीफुल फेस के सिवा और कुछ नहीं है। जेन को इस बात को सुनने के बाद बहुत गुस्सा आया। उसे ऐसा फील हुई कि टेबल के बीच में रखा एक बड़ा सा ग्लास पकड़कर सीधे उस डॉक्टर के ऊपर फेंक दे। तो टोड कहता है, चलो ऑनेस्टी से कहो। तो जेन कहती है, मैं तुम्हें पसंद नहीं करती। टोड कहता है, मुझे भी तुम पसंद नहीं हो, तुम बहुत सेल्फिश टाइप की हो। जेन खुद को रोक नहीं सकी और डॉक्टर हंसा और उसके सामने पानी का घूंट लिया। तो टोड कहता है, मेरा मतलब है मैं तुम्हारे साथ बाहर नहीं जा सकता, यही मैं आज कहना चाहता था। तो जेन उसके तरफ देखी पहले से भी ज्यादा गुस्से में। अपने लाइफ में उसने ही सिर्फ लोगों को रिफ्यूज किया था, बट ये पहली बार थी कि किसी ने उसको रिफ्यूज किया। लेकिन अब ये डॉक्टर कह रहा था कि वो मुझे अपने लाइफ में नहीं चाहता, मुझे भी तुम पसंद नहीं हो, तो फिर तुमने मुझे क्यों इनवाइट किया? मैं बस तुम्हें और जानना चाहता था, शायद मैं तुम्हें पसंद कर सकता था, लेकिन मुझे पहले ही एहसास हो गया था कि मुझे तुम में कुछ भी पसंद नहीं है। क्या इसलिए क्योंकि मैंने तुम्हें रिजेक्ट कर दिया? तुम मेरी तरफ देखने के लायक नहीं हो। जेन कहती है, तुम मेरी तरफ देखने के लायक नहीं हो। जेन इतना ज्यादा परेशान हो गई थी कि उसे शेम आ रही थी। जेन अपने गुस्से को बहुत कंट्रोल करके रखी थी। तो टोड फिर से कहता है, तुम्हारे मॉम डैड ने तुम्हें कैसे पाला है, तुमने कभी भी डिसअपॉइंटेड नहीं देखी है अपने लाइफ में, अच्छा और बुरा दोनों के बीच में। तो जेन को बहुत गुस्सा आती है इसे सुनने के बाद। तो जेन कहती है, अब तुम मेरे मॉम डैड की क्रिटिसिज्म कर रहे हो। जेन डिसअपॉइंटेड होकर उठ गई और कही, तुम मेरे लाइफ में अब तक मिले सबसे बड़े इडियट हो। तो टोड जेन से कहता है, नाराज होने से पहले क्या तुम पहले सुन सकती हो कि मैंने तुम्हें क्यों रिजेक्ट किया? जेन कहती है, नहीं। टोड कहता है, मैं किसी को डेट कर रहा हूँ और वो एक लड़का है। तो जेन कहती है, मैंने कहा ना ना, व्हाट, क्या? तो ओके गाइस, आज की स्टोरी यही तक। तो फिर मिलता है नेक्स्ट पार्ट के स्पॉइलर के साथ बहुत जल्द।